हेलो एवरीवन, आप सबका फिर से स्वागत है A9 Education फैमिली में। 500 Questions हमने Asst.Loco Pilot के लिए कंप्लीट कर लिए हैं। उससे पहले हमने 1000 Questions प्रीवियस ईयर का कंप्लीट किया है। सो, उन सारे videos को अगर आपने नहीं देखा है, टोटल 1500 Questions नहीं देखा है, तो उन सारे Questions को देख लीजिए। यकीन मानिए आपके Asst.Loco Pilot Exam के लिए काफ़ी अच्छे से हमने वो सारे के सारे सेट्स डिज़ाइन किए हैं। जो पैटर्न रहने वाला है पेपर का और जिस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है उसी तरीके से हमने आपके लिए 10 सेट्स यहाँ पे डिज़ाइन किया है और 5 सेट्स ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिया है। सो, अगर मेरी मेहनत पसंद आती है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। और कोई भी कमी वीडियो में नजर आती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन थे? तो ये थे कालिदास। आईने अकबरी की पुस्त-, आईने अकबरी की रचना किसने करी थी? तो ये अबुल फजल ने की थी। उड़न परी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है पीटी उषा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडिसी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये उड़ीसा का नृत्य है। गीता रहस्य पुस्तक किसने लिखा था? तो ये लिखा था बाल गंगाधर तिलक ने। गोदान किसकी रचना है? तो ये मुंशी प्रेमचंद्र की रचना है। चाइना मैन शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये क्रिकेट में प्रयुक्त होता है। बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है हॉकी में। शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 11 नवंबर को। स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है? तो ये एच वन एन वन से स्वाइन फ्लू फैलती है। क्वेश्चन नंबर 11, दीने इलाही धर्म किस मुगल शासक ने चलाया था? तो ये चलाया था अकबर ने। एड्स का पूर्ण विस्तार क्या होता है? आई मीन एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होता है? तो ये होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एलपीजी का पूर्ण विस्तार अगर पूछा जाए तो ये लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। अंग्रेज ईस्ट, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया था? तो ये लगाया था सूरत, गुजरात में। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखता है? तो ये काला दिखता है। और अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो ये था बहादुर शाह जफर द्वितीय। अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? तो ये नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है। अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया था? तो ये गिराया था 6 अगस्त 1945 को। अमेरिकी राष्ट्रपति का शासन काल कितने वर्ष का होता है? कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये 4 वर्ष का होता है।
अयोध्या किस नदी के किनारे है? तो ये सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। और आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो ये मुंबई में 1875 में की गई थी। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? टोटल सात रंग होते हैं। और उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है, ऐसा रीजन, ऐसा क्यों होता है, क्या रीजन है इसका? क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन जो है ना वो सबसे कम होता है, इसलिए जब उगता सूर्य दिखता है या डूबता हुआ दिखता है तो लाल रंग ज्यादा स्कैटर्ड होता है। उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है देशांतर रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो ये करता है संसद सदस्य। एलबीडब्ल्यू शब्द किस खेल से रिलेटेड है? तो ये क्रिकेट से रिलेटेड है। और ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये फिल्म से है। कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये यूपी का है। और थर्टी थर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कांसा किसके मिश्र धातु है? तो ये तांबा और टीन के मिश्र धातु है। किस तापमान पर सेल्सियस और फारेनहाइट तापमान बराबर होता है? तो ये माइनस फोर्टी डिग्री पे होता है। किस भारतीय राज्य की भाषा राजभाषा अंग, अंग्रेजी है? तो ये नागालैंड की राजभाषा जो है ये अंग्रेजी है। किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था? तो ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा। किसके जन्मदिन को शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मौलाना अबुल कलाम आजाद के जन्मदिन को, जो कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। किसके शासनकाल में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? तो ये करता है लोकसभा अध्यक्ष। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोबिंद सिंह ने की थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? तो ये अजमेर में है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो ये एडवर्ड जेनर ने की थी। जयपुर की स्थापना किसने की थी? तो ये अजमेर आमेर के राजा सवाई जयसिंह ने की थी। जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? तो ये माइकल ओ डायर ने दिया था। झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? तो ये कहलाता है उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? तो ये थी श्रीरंगपट्टनम। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो ये अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? तो ये बना है भूटान। दिलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ये क्रिकेट से है। और दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया था? तो ये मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था।
दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? तो ये लैक्टोबैसिलस के कारण बनता है। नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो ये किया था सविनय अवज्ञा आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये पटियाला में स्थित है। पटना का प्राचीन नाम अगर पूछा जाए तो पाटलिपुत्र। परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये नाभिकीय विखंडन पर कार्य करता है। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो ये ट्वेंटी थाउज़ेंड हर्ट्ज होती है। पेनिसिलिन की खोज अगर पूछा जाए किसने किया तो ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया। और बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये कर्नाटक में स्थित है। ये सारा का सारा हमने सेपरेट वीडियो में कंप्लीट कर रखा है। बिस्मिल्ला खान बिस्मिल्ला खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो ये शहनाई से है। और भाखड़ा बाँध किस नदी पर बसा हुआ है? तो ये सतलज नदी पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो ये जेम्स वॉट ने किया था। और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये ट्रॉम्बे मुंबई में स्थित है। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। और भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो ये बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three kilometre है। भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन बनी थी? तो ये थी किरण बेदी। भारत के पहले कानून मंत्री कौन बने थे? तो ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन बने थे? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल। और भारत क्वेश्चन नंबर 67, भारत में जिप्सम का सर्वाधिक प्रोडक्शन किस देश में होता है, किस राज्य में होता है, माफ कीजिएगा, तो ये राजस्थान में होता है। भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? तो ये ज्योति बसु, जो कि पश्चिम बंगाल के थे। भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? तो ये राष्ट्रपति होते हैं। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो ये थे बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था? तो ये किया गया था 1951 में। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो ये टोटल ऊंचाई होती है 36,000 किलोमीटर। मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया था? तो ये बनाया था कुत्ता को। मलेरिया की दवा कुनीन किस पौधे से प्राप्त होती है? तो ये सिनकोना से प्राप्त होती है। और मुगल वंश का जो शासक, कौन सा शासक था जिसने मुगल वंश की स्थापना करी थी? तो ये बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी।
राज्यसभा के कितने सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है? तो ये एक तिहाई। इसीलिए कहा जाता है कि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता और इसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये छह वर्ष का होता है। लोकसभा का पाँच वर्ष का होता है। राष्ट्रपति चुनाव में कौन वोट डालता है? तो ये संसद तथा राज्य विधानसभाओं में चुने गए मेंबर्स वोट डालते हैं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को मनाया जाता है। रेडियो का आविष्कार किसने किया? तो ये इटली निवासी मार्कोनी ने किया था। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो ये लुइस पाश्चर ने की थी। क्वेश्चन नंबर एटी वन, वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है? तो ये ओजोन है। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चित्तौड़गढ़ में। विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? तो ये है एम्पियर। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व का सबसे लंबा 9438 किलोमीटर रेल मार्ग जो कि ट्रांस साइबेरिया रूस का है, किन दो देशों को जोड़ता है? तो ये सेंट पीटर्सबर्ग और व्लादिवोस्तोक को जोड़ता है। श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये एक मई को मनाया जाता है। संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुला सकता है? कौन बुलाता है? तो ये राष्ट्रपति बुलाते हैं। संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो ये है रेफ्लेशिया। और संसार की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? तो ये सिरीमाओ भंडारनायके। संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये नील नदी है। और संसार में सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? Humming bird. Question number 91, सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये रुडयार्ड किपलिंग को दिया गया था। सन 1928 के बारदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो ये है हीरा। और सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ये है ऋग्वेद। सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। और सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो ये कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। सालारगंज सालार जंग म्यूजियम जो है ये कहाँ है? ये है हैदराबाद में। और हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो ये कांस्य युगीन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 99, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? तो ये थे धर्मवीर। और 100 क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो ये है पोटेशियम। तो ये टोटल 100 क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए और इसी के साथ हमने इस सेट का 600 क्वेश्चन इस सीरीज का हमने कंप्लीट कर रखा है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमने 1000 कंप्लीट कर रखे हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.